हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम इकोनॉमी के करंट अफेयर करने वाले हैं, टॉप क्वेश्चंस करेंगे। लास्ट सिक्स मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन रहे हैं इकोनॉमी से, वो सब इस वीडियो में कवर हैं। आपको पूरा वीडियो देखना है लास्ट तक, इंपॉर्टेंट रहने वाला है एग्जाम्स के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which is the first district to register ten thousand new M S M E. तो दस हज़ार नए एम एस एम ई पंजीकृत करने वाला जिला कौन सा बना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, एर्नाकुलम। ये केरल का है और केरल के चीफ मिनिस्टर हैं पिनाराई विजयन, जो कि ये रहे। ऑफिशियल लैंग्वेज केरल की है मलयालम और स्टेट एनिमल है केरल का Indian elephant and state tree है कोकोनट ट्री। बहुत सारे नारियल देखने को मिलते हैं केरल में। और इसमें केरल में highest female to male sex ratio है, यानी कि फीमेल जो है मेल के मुकाबले ज़्यादा हैं। और क्लीनेस्ट क्लीनेस्ट स्टेट भी है ये, यानी कि साफ़ सुथरा है। और लिटरेसी रेट भी इसमें बहुत हाई है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। During India energy week PM Modi launch which fuel. Bharat ऊर्जा सप्ताह के दौरान पीएम मोदी ने किस ईंधन का शुभारंभ किया? तो इन्होंने किया है जी ई ट्वेंटी फ्यूल का। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो देखो, वर्ल्ड के जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हैं बायोफ्यूल के, जैसे कि ब्राज़ील हैं, यूनाइटेड स्टेट हैं, तो इन्होंने तो ई हंड्रेड फ्यूल अचीव कर लिया है। ई हंड्रेड फ्यूल का क्या मतलब है? यानी कि बहुत सारा सिर्फ इथेनॉल ही है, सिर्फ फ्यूल में सिर्फ इथेनॉल है। और हमारा जो एम है क्या है, क्योंकि हम क्यों कर रहे हैं ई ट्वेंटी फ्यूल लॉन्च, क्योंकि अचीव करना है हमें भी नेट जीरो एमिशन, क्योंकि इन्वायरमेंट को अच्छा बनाना है। ई ट्वेंटी फ्यूल का मतलब होता है ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल मिक्स कर किया जाता है एटीन परसेंट पेट्रोल से। और इथेनॉल जो बनता है वो बायोमास, बायो जो ऑर्गेनिक मैटर होता है उससे बनता है बायोमास एंड इथेनॉल। तो सिक्स से एट फरवरी में ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में बेंगलुरु में हो रहा है इंडिया एनर्जी वीक। और मिनिस्ट्री है ministry of petroleum and natural gas, और इसकी थीम है growth, collaboration and transition. Next question पे आते हैं, which country will launch international biofuel alliance. कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय जैव ईंधन गठबंधन शुरू करेगा? तो ये करेगा ऑप्शन ए इंडिया। तो देखो, इंडिया ने पहले ही already international solar alliance launch की हुई है एंड जी ट्वेंटी मीटिंग में इंडिया ने फैसला लिया है कि वो इंटरनेशनल बायोफ्यूल अलायंस भी सेटअप करेंगे। तो ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? बायोफ्यूल का प्रोडक्शन बढ़ाना है। सब कुछ अब हमें ऑर्गेनिकली ही करना है, तो प्रोडक्शन बढ़ाने की बात हो रही है बायोफ्यूल का। जैसे कंट्री जो टॉप पे हैं बायोफ्यूल्स में ब्राज़ील एंड यूएसए। हमारे इंडिया का गोल है ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल तो ब्लेंड कर ही देना है हमें गैसोलीन में टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक, तो ताकि जो पॉल्यूशन होता है उसको कंट्रोल किया जाए और जो हमारे व्हीकल्स हैं इंडिया में साफ़ सुथरे वो हो सकें। नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी आई थी टू थाउजेंड एटीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Deogarh mart and eco commerce website launch by. Deogarh mart एक इको कॉमर्स वेबसाइट है, किसके द्वारा शुरू की गई है? तो इनका नाम है मिस्टर मंजूनाथ भंजात्री, ठीक है, इन्होंने की है ये लॉन्च। तो ऑप्शन ए इसमें करेक्ट उत्तर है। तो क्यों की है ये वेबसाइट जो है लोकल आर्ट और क्राफ्ट को सेल करने में मदद करेगी, तो लोकल जो प्रोडक्ट्स हैं हमारे उनको रिकॉग्नाइजेशन में मदद मिलेगी इससे। तो इनका नाम याद रखना आप लोग।
Recently angel tax has been amended, it is associated with. तो अभी बजट में हमने देखा कि हाल ही में एंजल टैक्स जो है उसमें संशोधन किया गया, तो किससे संबंधित है जी एंजल टैक्स? तो ये है ऑप्शन ए, स्टार्टअप से संबंधित है हमारा एंजल टैक्स। तो अभी क्या चेंज हुआ है रिसेंटली? तो चेंज हुआ है इक्विटी जो अमाउंट रिसीव होती है स्टार्टअप के द्वारा वो अब सिर्फ इनकम टैक्स उस पर लगेगा, ना कि एंजल टैक्स। तो एंजल टैक्स यहाँ पे हटा दिया गया है, इनकम टैक्स लगेगा अब। तो एंजल टैक्स बेसिकली था क्या? तो स्टार्टअप जो होते हैं, अनलिस्टेड कंपनी जो है, स्टार्टअप का मतलब होता है शुरू शुरू में जो कंपनियां होती हैं अनलिस्टेड कंपनीज, तो वो पे करने के लिए लायबल होती थी, जो भी वो कैपिटल रेज करती थी, इश्यू करती थी, शेयर जो इश्यू करती थी, उनसे जो कैपिटल आता था उस पर लगता था एंजल टैक्स। तो अभी इनकम टैक्स लगेगा उन चीज़ों पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the state has launched Amlan anaemia. Amlan की फुल फॉर्म है अनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान प्रोग्राम रिसेंटली। तो किस स्टेट ने लॉन्च किया है? इसका सही उत्तर है उड़ीसा ने किया है। क्यों किया है? जो वहाँ पे न्यूट्रिशन डिफिशियंसी हो रही है, हीमो हीमोग्लोबिन की डिफिशियंसी हो रही है, उसको कम करना है। तो यहाँ पे स्टेट जो है मॉनिटर करेगी अच्छे से, ताकि लोगों तक जो फूड है वो न्यूट्रिएंट भरपूर उसमें हो सके और अच्छे तरीके से उन्हें मिले, ताकि आयरन की डिफिशियंसी ना हो। एंड ये बेनिफिट करेगी 1.37 करोड़ लोगों को, जिनमें प्रेग्नेंट वुमेन भी हैं, मदर्स भी हैं, और वुमेन जो कि जिनकी रिप्रोडक्टिव एज होती है उस टाइम की जो वुमेन्स हैं, and groups, adolescent and children. Orissa की बात करें तो इसकी कैपिटल है भुवनेश्वर एंड चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक एंड गवर्नर हैं गणेशी लाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है IAF to acquire new transport aircraft under which mission. तो आईएएफ किस मिशन के तहत नए परिवहन विमान प्राप्त करेगा? तो ये करेगा मेक इन इंडिया के अंतर्गत। ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो हम चाह रहे हैं अभी कि हम दूसरे देशों से इंपोर्ट करना बंद करें और एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा हो और डोमेस्टिकली चीज़ें जो है अच्छे से बने और डोमेस्टिकली हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं उनको ग्लोबली पहचान मिली, तो इसलिए मेक इन इंडिया आया। और मेक इन इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना कि कंट्री में खुद से ही चीज़ें बनी, इसलिए ये लाया गया। तो आईएएफ ने न्यू ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट अक्वायर किए हैं make in India India mission के अंतर्गत। ऑप्शन बी इसका करेक्ट उत्तर है। Recently, International Monetary Fund approved a total of USD seven four point seven billion loan for which country? तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने किस देश के लिए कुल 4.7 बिलियन अमेरिकन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो इन्होंने दी है ऑप्शन डी बांग्लादेश को, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है first G twenty employment working group meeting commence at in the Rajasthan. तो पहली जी ट्वेंटी जो एम्प्लॉयमेंट वर्किंग ग्रुप की बैठक राजस्थान में कहाँ पे हुई है? तो ये हुई है ऑप्शन बी इसका करेक्ट उत्तर है जोधपुर में हुई है ये जी ट्वेंटी बैठक की मीटिंग। ये हम कवर कर चुके हैं question. Which is the first country to support Sri Lanka debt restructuring programme. तो श्रीलंका के ऋण पुनर्गठन कार्यक्रम का समर्थन करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो ये है इंडिया। तो इंडिया ने यहाँ पे हेल्प करनी चाहिए श्रीलंका की, जो कि बहुत बुरी तरह से फाइनेंशियल क्राइसिस में ये फंस गए हैं ये वाला देश। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा इंडिया।
Under the new tax slab introduced in union budget 2023-24, annual income जिन लोगों की सालाना इनकम 9 से 12 लाख है उनको कितने परसेंट टैक्स देना होगा? तो यूनियन बजट में अभी न्यू टैक्स स्लैब आए हैं, तो इसका सही उत्तर है 15% देना होगा जिनकी जो इनकम है 9 से 12 लाख है annually. Who has recently appointed as a foreign secretary of India? तो भारत के विदेश सचिव के रूप में किसे फिर से नियुक्त किया गया है? तो इनका सही उत्तर है विनय मोहन कवात्रा को किया गया है। तो विनय मोहन कवात्रा जो है इंडियन डिप्लोमेट है, आईएफएस कैडर सर्विंग है और thirty fourth and current foreign secretary of India है। इन्होंने सक्सीड किया है हर्षवर्धन श्रृंगला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है how much tax a person जिसकी एनुअल इनकम 3 लाख है, यानी कि सालाना वो 3 लाख रुपए कमाता है, have to pay according to the recent budget 2023, यानी कि अभी हाल ही में बजट के अनुसार जिस व्यक्ति की आय 3 लाख है उसको कितना परसेंट टैक्स देना होगा? तो उसको देना होगा 0, यानी कि वो मतलब उसको एग्जेम्प्ट कर दिया टैक्स से। तो न्यू टैक्स रेट देख लेते हैं, जिस व्यक्ति की आय 0 से 3 लाख है वो उनको नहीं देना है टैक्स। 3 से छः लाख जो प्रति साल कमाते हैं 5% उन्हें देना है। 6 से 9 लाख याद रख लो 10% देना है। जो व्यक्ति 9 से 12 लाख कमाता है सालाना उसको 15% देना है, और जो 12 से 15 लाख कमाता है उसको 20% टैक्स पे करना है, और 15 लाख से एबव जिनकी इनकम है उनको 30% टैक्स पे करना होगा। तो देख लेते हैं ओल्ड टैक्स क्या थे, क्या पता ओल्ड टैक्स में से क्वेश्चन आ जाए तो देख लीजिए इसको भी एक बार। जिनकी इनकम पहले 2.5 लाख तक थी वो उनको छूट मिलती थी, अब 3 लाख तक के लोगों को मिलेगी। 2.5 से 5 लाख पे होता था पहले 5% और अब कितने पे है? अब 6 लाख तक पे है 5%। पहले 5 लाख से 7.5 लाख तक होता था 15% टैक्स देना होता था, अब 12 लाख तक कर दिया है तो 12 लाख तक। 7.5 लाख से 10 लाख तक 20% देना होता था, अब 20% जिनकी 15 लाख तक इनकम है उनको देना है। पहले 10 लाख से एबव 30% होता था और अब 15 लाख से एबव 30% हो गया है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। How many new lab will be developed for 5G service in India according to the budget 2023? तो भारत में 5G सेवाएं जो हैं उनके लिए कितनी नई लैब विकसित हो की जाएंगी? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, 100 की जाएंगी, 100। तो 100 लैब की जाएंगी ताकि 5G service है उसको डेवलप किया जाए अच्छे से इंडिया में और न्यू रेंज हमें पहुंचाई जाए इंडिया में पूरी तरीके से। Fiscal deficit projected to come down to how many percent in 2025-26? तो 2025-26 में राजकोषीय घाटा कितने परसेंट तक कम होने का अनुमान है? फिस्कल डेफिसिट का मतलब होता है जब गवर्नमेंट की जो एक्सपेंडिचर होता है, खर्चा, वो जो उन्होंने प्रॉफिट कमाया है, जो उनका रेवेन्यू हुआ है उससे ज़्यादा पहुंच जाए तो वो फिस्कल डेफिसिट माना जाता है। हालांकि फिस्कल डेफिसिट पॉजिटिव टर्म में भी लिया जाता है डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए, क्योंकि यदि वो इन्वेस्ट करेंगी तो उन्हें लोन चाहिए, तो लोन चाहिए तो वो उनका ज़्यादा बोरोइंग होगी और ज़्यादा बोरोइंग होगी तो उनका फिस्कल डेफिसिट होगा। लेकिन ये दिखा रहा है कि यदि कोई व्यक्ति, यदि कोई सरकार लोन ले रही है तो इसका मतलब वो इन्वेस्ट करना चाह रही है, इंडिया को सेल्फ सफिशिएंट बनाना चाह रही है, ठीक है। इस तरीके से इसको आप कनेक्ट कर सकते हैं। इसका सही उत्तर है इसमें से 4.5%।
यानी कि, अ, फिस्कल डेफिसिट जो अभी है उसके मुकाबले 2025-26 तक ये 4.5% कम कर देंगी, ऐसी बात की गई है बजट में निर्मला सीतारमन जी के द्वारा, जो कि फाइनेंस मिनिस्टर हैं। तो 6.4% है और 2023 में इसको बात कर दी जा रही है 5.9% कर देंगी और 2025-26 तक इसको 4.5 तक पहुंचा दिया जाएगा फिस्कल डेफिसिट को। In budget 2023 mission to eliminate sickle cell anaemia by which year? तो बजट 2022 में 23 में किस वर्ष तक सिकल सेल अनीमिया को ख़त्म करने का मिशन है? तो इसमें है जी ऑप्शन बी 2035। एक मिनट रुको, इसका सही उत्तर है सी, 2047 तक बात हो रही है अनीमिया मुक्त करने की, अनीमिया को ख़त्म करने की। तो यहाँ पे सी कर लो, यहाँ पे बी गलती से लग गया है, सी कर लो, यहाँ पे 2047 है इसका करेक्ट उत्तर। सेल, इस सिकल सेल को एलिमिनेट करना है अनीमिया को 2047 तक, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है city finance ranking aims to evaluate. तो सिटी फाइनेंस रैंकिंग जो है उनका उद्देश्य क्या मूल्यांकन करना है? तो उसका सही उत्तर है बी, अर्बन लोकल बॉडीज़ को इसमें इवेल्यूट करना है और ये चलाई जाएगी ताकि जो इवेल्यूट किया जाए अर्बन लोकल बॉडीज़ को, इससे क्या होगा, इससे बेनिफिट ये होगा कि उन्हें थोड़ा कंपटीशन मिलेगा, उन्हें थोड़ा अच्छा करने का प्रोत्साहन मिलेगा। तो रिलीज की गई है ministry of housing and urban affair के द्वारा सिटी फाइनेंस रैंकिंग, और ये सिटीज़ को जो है 4 पॉपुलेशन कैटेगरी के अंतर्गत ये स्कोर करेगी, जैसे एबव 4 मिलियन की जो सिटीज़ हैं, फिर 1 से 4 मिलियन पीपल जिसमें रहते हैं, फिर इससे 1 लाख से 1 मिलियन एंड फिर लेस देन 1 लाख, ठीक है। Who has release digital finance index? तो डिजिटल फाइनेंस इंडेक्स किसने जारी किया है? तो ये जारी किया है ऑप्शन ए आरबीआई। तो लाइक करना वीडियो को ज़रूर, और मुझे पता चल रहा है कि आपको इच्छा है कि आप कुछ करें अपनी लाइफ में, इसलिए आप यहाँ तक पहुँच गए हैं वीडियो में, तो आगे भी पूरा देखना वीडियो को। The index is calculated with 2018 इसको बेस पीरियड माना गया है। 2018 बेस पीरियड से जो इंडेक्स है ये कैलकुलेट किया जाता है। 2023 में जो इंडिया के स्कोर है वो 377.46 है। 2022 में देखो 349 था, यानी कि 2023 में इम्प्रूव हुआ है। और इसके अलावा आरबीआई ने कंक्लूड किया है जो डिजिटल पेमेंट है कंट्री में वो बढ़ गई है 24.37%, 24.13% बढ़ गई हैं। क्यों बढ़ गई हैं? अब डिजिटल बहुत ज़्यादा हो गया है और डिजिटली लोग ज़्यादा चीज़ें यूज कर रहे हैं और डिजिटल पेमेंट करने में भी आजकल यकीन रख रहे हैं लोग। तो PAN to be used as common identifier it is how many digit number. तो देखो अब पहले आधार कार्ड बहुत फेमस था, अब उसकी जगह पैन कार्ड ने ले लिया, पैन कार्ड सब जगह अब इस्तेमाल हो रहा है। तो पैन का उपयोग सामान्य पहचानकर्ता के रूप में किया जाएगा। ये कितने अंकों का है ये? तो ये है ऑप्शन सी टेन, 10 अंकों का है पैन। <laughs> फाइनेंस मिनिस्टर ने अनाउंस किया है कि पैन को इस्तेमाल करना है और यूनिवर्सल आइडेंटिफायर के रूप में, ताकि जो घपलेबाजी होती है उसको रोका जाए और डुप्लीकेसी जो इन्फॉर्मेशन में होती है, जैसे कि कुछ लोगों की इन्फॉर्मेशन मैच हो जाती है, डुप्लीकेट हो जाती है, लेकिन जो पैन है परमानेंट अकाउंट नंबर इसकी फुल फॉर्म है, इससे जो होगा डुप्लीसी, डुप्लीकेसी नहीं होगी इन्फॉर्मेशन में और बर्डन भी कम हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, amendment is seen in the enhance business at GIFT City. तो अमेंडमेंट देखी गई इसमें, तो कहाँ पे लोकेटेड है गिफ्ट सिटी? तो ये है ऑप्शन ए गुजरात में। तो फुल फॉर्म है इसकी गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंस टेक, और ये पहला ग्रीनफील्ड स्मार्ट सिटी है इंडिया का, याद रखना। P M P V T G development mission is related to, P M P V T G Vikas mission किससे संबंधित है? तो इसका सही उत्तर है ये ट्राइब यानी कि जो जनजातियाँ होती हैं उसके डेवलपमेंट से रिलेटेड है P M P V T G development mission. इसका एम है पंद्रह हज़ार करोड़ जो है लोकेट करना है इस मिशन को, ठीक है, और ट्राइब्स को बेटर ज़िंदगी दें, डेवलपमेंट करें, ये इसका उद्देश्य है। इंपॉर्टेंट लेटेस्ट फैक्ट देख लेते हैं जो कि हाल ही में इकोनॉमी की है। तो देखो करंट में जो रेपो रेट है वो है six point two five percent, bank rate है six point five zero percent, reverse repo rate है तीन पॉइंट तीन पाँच परसेंट, इंग्लिश में बोला जाए तो three point three five percent, and marginal standing facility rate है six point five zero percent. And economy economic survey की अकॉर्डिंग जो जीडीपी की ग्रोथ रही है इंडिया में वो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है two thousand twenty three twenty four में, compare to seven percent this fiscal. लेकिन जो बजट में अनाउंस हुई है वो सेवन परसेंट ग्रोथ अनाउंस हुई है। इसके अलावा जो रेपो रेट होता है ये आप लोग जानते होंगे, रेपो रेट होता है जब आरबीआई कमर्शियल बैंक्स को लोन देती है किसी पर्टिकुलर इंटरेस्ट पे तो उसको बोला जाता है रेपो रेट। और इसमें कोलेट्रल यानी कि सिक्योरिटी देनी होती है बैंक्स को, तब जाके जो कम जो हमारी आरबीआई है वो लोन देती है। और लोन क्यों देती है? ताकि उन वो लोग जो हैं इन्वेस्ट कर सकें दूसरी जगह। और आरबीआई की इसके ये उद्देश्य होता है कि यदि वो लोन दे रही है तो वो चाह रही है कि मार्केट में लिक्विडिटी इंक्रीज हो, पैसा जो है वो इंक्रीज हो, ताकि जो लोग हैं वो अच्छे से इन्वेस्ट कर सकें। बैंक रेट क्या होता है? बैंक रेट थोड़ा सा अलग होता है रेपो रेट से। बैंक रेट में यदि बैंक को इमरजेंसी फंड चाहिए, शॉर्ट टर्म के लिए फंड चाहिए, तो इस तरीके से दिया जाता है बैंक रेट। ये ट्वेंटी फाइव परसेंट एवव होता है रेपो रेट से और बिना किसी कोलेट्रल के दिया जाता है। यहाँ पे हमने देखा था कोलेट्रल चाहिए और यहाँ पे जो बैंक है वो इमरजेंसी में दे रही है तो कोलेट्रल नहीं चाहिए। रिवर्स रेपो रेट में क्या होता है? रिवर्स रेपो रेट में जो एक्स्ट्रा फंड होता है बैंक्स का, बाकी बैंक्स का, जैसे कॉमर्शियल बैंक्स हो गई, तो वो आरबीआई के पास अपना जब पैसा रखते हैं तो उन पे जो उनको इंटरेस्ट रेट मिलता है उसको बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट। तीन पॉइंट तीन पाँच परसेंट होता है ये, क्योंकि यहाँ पे कॉमर्शियल बैंक दे रही हैं आरबीआई को, तो आरबीआई को तो ज़रूरत थोड़ी है, उनको तो बैंक को ज़रूरत है इंटरेस्ट रेट की, तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट है इसलिए ये रिवर्स रेपो रेट कम होता है। I hope आपको समझ में आया हो। अगर repo rate, reverse repo rate का मतलब होता है जो बैंक है, जो आरबीआई है, वो ये चाह रही है कि जो लिक्विडिटी चल रही है मार्केट में, पैसा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, उसको कम किया जाए, इसलिए रिवर्स रेपो रेट पे वो बैंक जो है वो अपना पैसा आरबीआई को रखते हैं और आरबीआई जो है लिक्विडिटी को थोड़े टाइम के लिए सील कर देती है। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट है अभी सिक्स पॉइंट फाइव जीरो परसेंट और इसका मतलब होता है बैंक को ओवरनाइट फंडिंग की ज़रूरत है, तो इसलिए दिया जाता है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट, याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना फोर जिसका एडिशन है, इस अंडर विच मिनिस्ट्री, तो किसके अंतर्गत है ये? इसका सही उत्तर हो जाएगा option C, ministry of skill development के अंतर्गत है। तो आपको नाम से पता चल रहा होगा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना है। तो इसका देख लेते हैं, इसका अंतर, इसका एम है कि जो बहुत सारे यूथ्स हैं, लैक ऑफ यूथ, उनको नेक्स्ट थ्री इयर्स में ट्रेन करना है ताकि वो एम्प्लॉयमेंट, रोजगार के लिए काबिल हो सकें और अपनी जो आमदनी है वो कमा सकें। और इसके लिए thirty skill India international centre खोले जाएंगे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको भी याद रखना। इसके लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो thirty skill India international centres खोलेगी और ऑब्जेक्टिव है स्किल्स जो है यूथ की उसको बूस्ट करना। Lay off was seen in the news is related to, तो समाचारों में भी देखा गया ले ऑफ किससे संबंधित है, तो ये है जॉब से। ले ऑफ क्या होता है देख लेते हैं, ऑप्शन सी इसका करेक्ट उत्तर है। ले ऑफ का मतलब होता है जो किसी पर्टिकुलर कंपनी के जो एम्प्लॉयज हैं उसको हटाना। क्यों हटाना? क्योंकि वहाँ पे प्रॉफिट जो है कंपनी का वो घट गया है, इसलिए यहाँ पे जो लोग हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, उनको हटा दिया जाता है। और क्यों न्यूज में था? क्योंकि इंटरनेशनल बिजनेस कॉरपोरेशन और जो कि लार्जेस्ट टेक कंपनी है, इसने क्या किया है, इसने पैंतीस सौ एम्प्लॉयज़ को हटा दिया है क्योंकि वहाँ पे जो प्रॉफिट है वो कम हो गया है। ठीक है, याद रखना। Agriculture accelerator fund is to be set up to increase the number of, तो एग्रीकल्चर एक्सेलरेटर फंड अभी सेटअप किया गया किसका नंबर इंक्रीज करने के लिए? इसका करेक्ट उत्तर है एग्रीकल्चर स्टार्टअप को इंक्रीज करने के लिए। तो ये फंड जो है ये सेटअप करेगा इंक्रीज करने में एग्रीकल्चर स्टार्टअप का नंबर और रूरल एरियाज में। इसका मेन फंड एम है इस फंड का कि इनोवेटिव और अफोर्डेबल सॉल्यूशन प्रोवाइड करने हैं ताकि एग्रीकल्चर में प्रोडक्टिविटी लाई जाए और एग्रीकल्चर में इंडिया को सेल्फ सफिशिएंट बनाया जाए। Who has recently release the world economic outlook, तो हाल ही में विश्व आर्थिक आउटलुक किसने जारी किया है? तो ये जारी करता है आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसकी फुल फॉर्म है। तो इस रिपोर्ट की फाइंडिंग क्या है? इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग इन्फ्लेशन जो है इंडिया में वो घट गया है सिक्स पॉइंट एट परसेंट, ठीक, ठीक है, और दो हज़ार तेईस तक तो इन्फ्लेशन पाँच परसेंट हो जाएगा, ये इस रिपोर्ट की फाइंडिंग है। और दो हज़ार चौबीस में जो इंडिया का इन्फ्लेशन होगा वो और घटेगा चार परसेंट। और रिपोर्ट ने कहा है कि ग्लोबल इन्फ्लेशन जो है सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट हो गया है दो हज़ार तेईस में, यानी कि महंगाई घटी है जी। और आठ पॉइंट आठ परसेंट था दो हज़ार बाईस में, वर्ल्ड वाइड हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे इंडिया के लेवल पर हमने देखा तो घटा है ओवरऑल इन्फ्लेशन। क्या ऐसा सच में है जो रिपोर्ट में दिखाया गया है? Bio Asia forum is to be organise in which city? Bio Asia forum का आयोजन किस शहर में किया जाना है? इसका करेक्ट उत्तर है ऑप्शन बी, हैदराबाद में किया जाना है। तो दो हज़ार तेईस में जो इंडिया जो है उन्होंने यूके गवर्नमेंट के साथ हाथ शामिल हाथ ज्वाइन किया है। क्यों किया है? इस फोरम को होस्ट करने में। और इस ईयर जो फोरम का फोकस था वो था एमएसएमई सेक्टर पे, इनको ही प्रमोट कर रहे हैं इंडिया में। थीम है इस बार की shaping the next generation advancing for one, ठीक है, याद रखना।
Which institution release adaptation gap report 2022? तो किस संस्था ने अनुकूलन गैप रिपोर्ट 2022 जारी की? तो ये की है ऑप्शन बी यूएनईपी ने। यूएनईपी की फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम। तो इसकी थीम थी too little too slow adaptation gap report. Where is India's North India's first hyper scale data centre Yotta D one inaugurated? तो ये हुआ है जी ग्रेटर नोएडा में, जो कि यूपी में है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट उत्तर है, याद रखना। Migration and development brief is publish by, तो प्रवासन और विकास संक्षिप्त किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो ये किया जाता है ऑप्शन ए वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो टाइटल था इस बार का remittance brave global headwind, special focus है क्लाइमेट माइग्रेशन पे, अबाउट एन अपडेट है ये माइग्रेशन रेमिटेंस जो भी फ्लो होता है। Which state has launch Lakhpati Didi योजना? तो किस राज्य ने लखपति दीदी योजना शुरू की? तो ये उत्तराखंड की सरकार ने लॉन्च की है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट हो जाएगा। महिलाओं को सशक्तिकरण बनाना है तो लोन से संबंधित है ये। Bi monthly monetary statement, monetary monetary policy statement किसके द्वारा इश्यू किए जाते हैं? तो ऑप्शन बी इसमें करेक्ट है, आरबीआई के द्वारा। SIDBI has partnership with whom to help MSME? तो एमएसएमई की मदद करने के लिए सिडबी ने किसके साथ साझेदारी की है? इसका करेक्ट उत्तर है गूगल के साथ की है। ऑब्जेक्टिव इसका है प्रमोशन करना है फाइनेंसिंग और डेवलपमेंट का एमएसएमई का। Which state या यूटी ने टॉप किया है सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स में? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का सामाजिक प्रगति सूचकांक शीर्ष पर है? तो ये है पुडुचेरी का। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। तो तीन क्रिटिकल डायमेंशन होते हैं सोशल प्रोग्रेस के, सामाजिक विकास के, प्रगति के। तो ये है basic human need, foundation of wellbeing और अपॉर्चुनिटी कितनी मिल रही है, इस तरीके से चेक किया जाता है। और रिलीज किया है economic advisory council to the prime minister ने, और स्टेट और डिस्ट्रिक्ट के लिए किया है। और रिपोर्ट प्रिपेयर की गई है इंस्टीट्यूट फॉर की कॉम्पिटिटिवनेस के द्वारा। रिलीज रिलीज की गई थी डॉक्टर विवेक देबरॉय के द्वारा, जो कि चेयरमैन है ईएसी पीएम के, ठीक है, याद रखना। और सबसे पहले नंबर पे पुडुचेरी आया है, फिर लक्षद्वीप, फिर गोवा, ठीक है, इन तीनों की पोजीशन भी यहाँ पे दी हुई है। World report on health of refugee and migrant is publish by, तो शरणार्थियों और प्रवासियों के स्वास्थ्य पर विश्व रिपोर्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो रिफ्यूजी पे ये की जाती है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो हेल्थ से संबंधित है तो इस तरीके से आप कनेक्ट कर सकते हैं world report on health, World Health Organization. Theme थी इस बार की health for all including refugee and migrant, time to act now. Top remittance recipient है इसमें low and middle income countries की बात करें तो इंडिया इसमें टॉप रेमिटेंस रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। टॉप रेमिटेंस बन गया है इंडिया, दूसरे नंबर पे चाइना, तीसरे पे मैक्सिको। अगर बात करें कि लार्जेस्ट जो रेमिटेंस है वो किस कंट्री से सोर्स हो रहा है, तो यू तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका पहले नंबर पे है, यूएई दूसरे पे है एंड सऊदी अरेबिया तीसरे पे है। और यदि आपसे क्वेश्चन बने कि इंडिया हम मतलब टॉप रेमिटेंस कंट्री कौन सी है रेसिपेंट, तो इंडिया है, याद रखना।
प्रधानमंत्री जनधन योजना ने आठ साल कंप्लीट किए हैं, किस साल में लॉन्च हुई थी? तो ये हुई थी 2014 के लास्ट में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट उत्तर है। तो नेशनल मिशन है फाइनेंशियल इंक्लूजन का और ऑब्जेक्टिव है इसका इंश्योर करना है फाइनेंशियल प्रोडक्ट का एक्सेस अफोर्डेबल कॉस्ट पे, ठीक है, याद रखना। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। Namaste scheme has been launched by which ministry? तो नमस्ते योजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई है? ये की गई है ministry of social justice and empowerment के द्वारा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट उत्तर है। तो 2022 में लॉन्च हुई थी ये। कोलेबरेट कोलेबरेशन हुआ है department of drinking water and sanitation, ministry of housing and urban affair का, दोनों का कोलेबरेशन के साथ ये लॉन्च हुई है। इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है नेशनल सफाई कर्मचारी फाइनेंशियल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। इसका ऑब्जेक्टिव है जीरो फैटिलिटीज़ लानी है सैनिटेशन वर्क में, जो कि होता है इंडिया में। तो सैनिटेशन वर्क में बहुत सारे लोग अपनी जान भी दे देते हैं क्योंकि ऐसे माहौल में वो काम करते हैं, तो जीरो फैटिलिटी हो इस तरीके से स्कीम को बनाया गया है, याद रखना। नेक्स्ट है national portal for rooftop solar is under which ministry? तो रूफटॉप सोलर के लिए राष्ट्रीय पोर्टल किस मंत्रालय के अंतर्गत है? इसका करेक्ट उत्तर है option A, ministry of new and renewable energy के अंतर्गत है, याद रखना। Which state has ranked first in Asia in affordable talent in global startup ecosystem report? तो किस किस स्टेट ने फर्स्ट रैंक किया है एशिया में? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, केरल ने किया है। Okay, which country has launch gold coin to tackle inflation? तो किस देश ने महंगाई से निपटने के लिए सोने के सिक्के लॉन्च किए हैं? तो ये की हैं जिम्बाब्वे ने, ठीक है, याद रखना। ऑप्शन ए इसका करेक्ट उत्तर है। तो गोल्ड कॉइन लॉन्च किए हैं ताकि इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल में आए। Who has become Asia's richest woman overtaking China's Yang Huiyan? तो चीन की यांग हयान को पछड़ा पछाड़ कर कौन एशिया की सबसे अमीर महिला बन गई हैं? तो एशिया की रिचेस्ट वुमन बन गई हैं option C Savitri Jindal. Which minister has inaugurated the Shilp Samagam 2020 in New Delhi? तो किस मंत्री ने नई दिल्ली में शिल्प समागम 2022 का उद्घाटन किया है? तो ये किया है option A doctor Virendra Kumar ने शिल्प समागम का आयोजन। एंड ये मिनिस्टर है ministry of social justice and empowerment की, याद रखना। ऑप्शन बी इसका करेक्ट, ऑप्शन ए इसका करेक्ट उत्तर है। ऑब्जेक्टिव क्या है? सेल करना है, शोकेस करना है जो हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं उनका, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which state is targeting two million additional acre of land under cultivation of palm oil in the next four year? कौन सा राज्य अपने चार वर्षों में ताड़ के तेल की खेती के तहत दो मिलियन अतिरिक्त एकड़ भूमि का लक्ष्य बना रहा है? तो देखो पाल्म ऑयल का प्रोडक्शन जो है डोमेस्टिक वाइज इंक्रीज हो रहा है और हमारे इंडिया में भी ये बात हो रही है कि पाल्म ऑयल को बहुत ज़्यादा हम डोमेस्टिकली इंक्रीज करें ताकि हमें इम्पोर्ट कम करना पड़े। तो इसका सही उत्तर है तेलंगाना ने ऐसा किया है कि उनकी जो ज़मीन है उसको और ज़्यादा वो और ज़्यादा वो एक्सटेंड करने की बात कर रहे हैं ताकि पाल्म ऑयल का कल्टीवेशन हो सके। तेलंगाना में इस तरीके के रिसोर्स हैं कि वहाँ पे पाल्म ऑयल हो सकता है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट उत्तर है।
Which two countries have been approved by the US Senate to join NATO? तो नाटो को में शामिल होने वाले कौन से नए दो देश बन गए हैं? इसका सही उत्तर है option A Sweden and Finland जो है वो नो, दो नए देश बन गए हैं जो कि नाटो को ज्वाइन करेंगे। नाटो की फुल फॉर्म है North Atlantic Treaty Organization, establish हुई थी 1949 में, हेडक्वार्टर है Brussels Belgium. Adani New Industry Limited has installed which country's largest wind turbine generator in which of the following state? तो किस स्टेट में उन्होंने इंस्टॉल किया है कंट्री का largest wind turbine generator? Option B इसका करेक्ट है, गुजरात में। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर हैं भूपेंद्र रजनीकांत पटेल, गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत। यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी ने इनॉग्रेट किया है थर्टीन रोड प्रोजेक्ट जिनकी कॉस्ट है fifteen fifty three one fifty crore और किस स्टेट में? तो ये इन्होंने किया है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में। तो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान एंड गवर्नर है Mangubhai C Patel. Which of the following bank has launch a sticker based debit card name FASTag? तो उनमें से किस बैंक ने फास्टैग नाम से एक स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च करने वाली बन गई है एक bank, option B IDFC First Bank. Who has launched the Green Energy Open Access Portal to increase the purchase of renewable energy in the country? तो कौन से किसने लॉन्च किया है green energy open access portal ताकि रिन्यूएबल एनर्जी का जो परचेज है उसको इंक्रीज किया जाए कंट्री में? तो ऑप्शन डी इसका सही है, आर के सिंह ने। श्री कुमार मंगलम बिरला को रिसीव हुआ है पद्मा भूषण अवार्ड। तो कौन से स्टेट से हैं ये? तो ये हैं ऑप्शन बी महाराष्ट्र से हैं। और किस फील्ड में मिला है? ट्रेड और इंडस्ट्री की फील्ड में इनको मिला है, याद रखना। Which city was selected to host World Economic Forum Center for the fourth industrial revolution? तो चौथी औद्योगिक क्रांति के लिए डब्ल्यू ई एफ केंद्र की मेजबानी के लिए किस शहर का चयन किया गया था? तो ये किया गया था option C Hyderabad. According to the World Bank which South Asian country has weakest economy? तो विश्व बैंक की अभी रिपोर्ट आई है और इसके अकॉर्डिंग दक्षिण एशियाई देश की अर्थव्यवस्था सबसे कमजोर है किस देश की? तो पाकिस्तान की सबसे कमजोर है। यहाँ पे मैप में है पाकिस्तान, यहाँ पे सबसे वीकेस्ट इकोनॉमी इसकी हो गई है। Which bank has name as the best private bank in India? तो किस बैंक को अभी हाल ही में बेस्ट प्राइवेट बैंक का दर्जा मिला है? तो एच डी एफ सी को मिला है ये प्राइवेट बैंक बेस्ट वाली, याद रखना इंपॉर्टेंट था। The Center for Maritime Economy and Connectivity is to be set up in which state या UT? Center for Maritime Economy and Connectivity किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाना है? इसका करेक्ट उत्तर है ऑप्शन बी न्यू दिल्ली में। Which Indian city has become the second Indian city to issue municipal bond? तो कौन सा भारतीय शहर नगरपालिका बॉन्ड जारी करने वाला दूसरा भारतीय शहर बन गया है? तो ये बन गया है ऑप्शन ए वडोदरा में म्यूनिसिपल बॉन्ड जारी किए गए हैं, दूसरी, दूसरा शहर है ये, पहला था बेंगलुरु।
इंडिया का पहला, India's first sovereign bond are issued by, Bharat का पहला सोवन ग्रीन बॉन्ड किसके द्वारा जारी किया गया है? इसका करेक्ट उत्तर है ऑप्शन ए, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा जारी किया गया है sovereign green bond. Green bond क्या होते हैं? ऐसे प्रोजेक्ट जिनमें इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो पर्यावरण को दूषित नहीं कर रहा है, उस तरीके के जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं उनको बोलते हैं हम ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर। तो उससे रिलेटेड जो भी बॉन्ड निकाले जाते हैं उसको बोलते हैं सोवन ग्रीन बॉन्ड। तो ये इंटरेस्ट फ्री होते हैं, interesting bearing, fixed interesting bearing होते हैं। कभी कभी इन पर इंटरेस्ट रेट जो होता है वो जीरो भी हो जाता है, ताकि इस तरीके के प्रोजेक्ट को और ज़्यादा प्रमोशन मिले। ठीक है, याद रखना। Which company become the twelfth company to get Maharatna status? तो कौन सी कंपनी महारत्न का दर्जा पाने वाली बारहवीं कंपनी बन गई है? तो ये बन गई है ऑप्शन सी, आर ई सी। तो तीन कैटेगरी होती है, महारत्न, फिर मिनी रत्न, फिर Navratna. Which country in the world is the second largest exporter है? यहाँ पे एक्सपोर्टर कर लो, exporter of sugar in the world. कौन सा देश दुनिया में चीनी के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक के रूप में उभरा है? तो ये उभरा है ऑप्शन सी, इंडिया। तो इंडिया जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पहले नंबर पर, कंज्यूमर भी लार्जेस्ट है, लेकिन लार्जेस्ट एक्सपोर्टर वर्ल्ड में है ये, सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है। यहाँ पे एक्सपोर्टर याद रखना, एक्सपोर्टर है यहाँ पे, ठीक है, सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है चाइना, और क्या नाम है उसका, चीनी का, India. Daksh has been launched by which institution? तो दक्ष किस संस्था द्वारा शुरू किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, आरबीआई के द्वारा। क्यों किया गया है? टू इम्प्रूव करने के लिए कॉम्प्लायंस नेचर को। M C A twenty one has been release by which ministry? तो एम सी ए ट्वेंटी वन किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? इसका सही उत्तर है और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स के द्वारा ये जारी किया गया है एम सी ए ट्वेंटी वन। तो क्या एम है इसका? जो भी सर्विसेज एक्सेस करनी है मिनिस्ट्री की, उसको स्पीड अप करना है इसका mission. Stress asset securitisation framework has been issued by, तो स्ट्रेस्ड एसेट सिक्योराइजेशन फ्रेमवर्क किसके द्वारा इश्यू किया गया है? इसका करेक्ट उत्तर है आरबीआई। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट देख लेते हैं अभी हम इसको। तो देखो लोन्स को दो कैटेगरी में बांटा गया है, पहला तो स्टैंडर्ड एसेट, फिर आता है non performing asset. Standard asset में दो कैटेगरी है, एक है रेगुलर, एक है स्ट्रेस्ड। तो देखो रेगुलर में यदि कोई व्यक्ति कोई भी डिले नहीं करता है, यानी कि वो टाइम पे लोन देता है, तो उसको रेगुलर कैटेगरी बोला जाता है। जैसे अब लेकिन स्ट्रेस में क्या होता है, यदि किसी व्यक्ति को लोन देने में एक से नब्बे दिन का टाइम लग जाता है, तो इसमें तीन कैटेगरी में बांटा गया है वो चीज़। तो देखो ऐसे में जीरो में होता है यदि किसी व्यक्ति को एक से तीस दिन लग गए हैं लोन देने में बैंक को, तो देखो यहाँ पे अनुमान लगा लिया जाता है कि क्या पता फसल कट रही हो, क्या पता कुछ इमरजेंसी आ गई हो, क्योंकि कुछ दिन का यदि डिले हो रहा है तीस दिन का तो वो चल जाता है, ठीक है, तो बैंक उसको कोई बात नहीं ऐसा कह के टाल देती है।
एस एम ए वन यानी कि स्पेशल मेंशन अकाउंट वन का मतलब है ये जो अकाउंट है वो स्पेशल मेंशन में आ गए हैं क्योंकि इन्होंने थोड़ा डिले कर दिया है। तो इकतीस से साठ दिन बाद दूसरे महीने में पहुंच गई है और लोन नहीं चुकता हुआ है, तो उसको बोलते हैं special mention account one. Special mention account two में क्या होता है, बात पहुंच जाती है तीसरे महीने में, यानी कि इकसठ से नब्बे दिन तक का भी डिले हो जाता है और फिर भी किसी व्यक्ति ने लोन नहीं दिया है टाइम पे, तो वो पहुंच जाता है स्ट्रेस एसेट में और स्पेशल मेंशन अकाउंट टू में। यदि नब्बे दिन से ज़्यादा हो गए तो वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट में पहुंच जाता है कि अब तो कुछ बात दिख नहीं रही है कि कोई देगा भी। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट में भी तीन कैटेगरी होती हैं। एक होती है सब स्टैंडर्ड एसेट, यदि जो एनपीए है बारह महीने तक पहुंच जाए, यदि एनपीए बारह महीने से ऊपर पहुंच जाए तो फिर वो डाउटफुल एसेट हो जाता है, फिर उस पर डाउट होने लगता है कि भैया दे भी रहे हो क्या तुम, या ऐसे ही करना है बस। लॉस एसेट में तो फिर कहानी ख़त्म ही हो जाती है क्योंकि वो जो लोन है वो नॉन रिकवरेबल हो जाता है, सबको पता चल जाता है कि अब कोई ऐसा मकसद नहीं है किसी का लोन को इसको वापस देने का। ठीक है, I hope आपको समझ में आया हो। She feeds the world programme is related to, she feed the world programme किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है ऑप्शन बी वुमेन प्रोड्यूसर से। तो ऑब्जेक्टिव इसका क्या है, क्रॉप यील्ड को इंक्रीज करना है और इंक्रीज जो करनी है इनकम वुमेन की जो कि बीपीएल फैमिली से बिलोंग करती हैं। तो देखो गांव में आपने देखा होगा बहुत सारी जो महिलाएं होती हैं वो एग्रीकल्चर में लगी होती हैं क्योंकि उनका वो मेन सोर्स ऑफ इनकम है और वो कहीं पे यदि नहीं जा सकती, अगर वो बेरोजगार हैं, यदि उनको पढ़ना लिखना नहीं आता, यदि वो जॉब नहीं कर सकती, तो इनका ये एम्प्लॉयमेंट हो जाता है कि वो खेती में कुछ अच्छा कर पाएँ। तो इसी के लिए है ये। सी फीड का मतलब होता है किसी को खिलाना। यदि एग्रीकल्चर में कोई व्यक्ति रिलेट करता है, एग्रीकल्चर में कोई व्यक्ति है तो वो दूसरे हमारा पूरे देश को वो फीड कर रहा है, इसका मतलब ये है। ओके, याद रखना। Who is developing authority of mega infrastructure project on Great Nicobar Island? तो ग्रेट निकोबार द्वीप समूह पर मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजना का विकास प्राधिकरण कौन कर रहा है? इसका सही उत्तर है नीति आयोग, ऑप्शन सी इसमें करेक्ट है। RAMP scheme is related to which? RAMP परियोजना किससे संबंधित है? इसका करेक्ट उत्तर है ऑप्शन सी, एमएसएमई से संबंधित है रैंप स्कीम। तो फुल फॉर्म है इसकी raising and accelerating MSME performance. Who has top the startup funding in India with 10.8 billion dollar in 2022? तो 2022 में 10.8 बिलियन डॉलर के साथ भारत में स्टार्टअप फंडिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो स्टार्टअप फंडिंग में रहा है बेंगलुरु टॉप पे, याद रखना। तो बेंगलुरु के बाद है मुंबई, फिर है गुरुग्राम और सबसे टॉप पे है बेंगलुरु, याद रखना इंपॉर्टेंट है। Who has organise the startup India innovation week? तो स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक का आयोजन किसने किया है? तो ये किया है option A D P I T T. D P I T T की फुल फॉर्म है department for promotion of industry and internal trade. Time कब हुआ था ये? जनवरी दस से जनवरी सिक्सटीन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में हुआ है।
RBI has released the name of domestically systematically important bank, तो दे आर, तो डोमेस्टिकली सिस्टमेटिक इंपॉर्टेंट बैंक के नाम रिलीज किए हैं आरबीआई ने। इसका मतलब होता है ऐसी बड़ी बैंक जो कि फेल होने की असंभावना है, मतलब फेल होने में असंभव है, वो इतनी बड़ी है कि शायद वो फेल हो ही ना, ठीक है, वो बहुत अच्छी हैं। तो इसका सही उत्तर है option D, S B I, I C I C I और एच डी एफ सी, इन तीनों बैंक को रखा है डोमेस्टिकली सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक, यानी कि ऐसी बैंक जो कि टू बिग, टू बिग है, वो बहुत बड़ी है टू फेल, ठीक है, इतना उन्होंने विस्तार कर लिया कि वो फेल होने नहीं सकती। F I T rank is related to which of the following, तो एफ आई टी रैंक में से किससे संबंधित है? इसका सही उत्तर है option B, M S M E से रिलेटेड है ये। Wheel box India, V box India skill report 2023 is related to, तो किस रिलेटेड है ये रिपोर्ट? तो ये एम्प्लॉयबिलिटी से रिलेटेड है कि कितना रोजगार चल रहा है आजकल। तो उत्तर प्रदेश जो है और महाराष्ट्र, दिल्ली, इन ये सबसे ज़्यादा एक्सपेक्ट किए गए हैं कि ये सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयबल जो टैलेंट है 2023 में वो इन सारे स्टेट्स में है, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और दिल्ली में। लास्ट वन ईयर में जो एम्प्लॉय, एम्प्लॉयबिलिटी रेट हुआ है इंडिया का वो इंक्रीज हुआ है और 53% जो पर्सन है वो एम्प्लॉयबल कैंडिडेट हैं, ओके, और सिग्निफिकेंट इंक्रीज हुआ है लास्ट ईयर से 46.2% का। India first multi modal logistic park is developing in, तो पहला मल्टी लॉजिस्टिक पार्क कहाँ विकसित हो रहा है? तो ये हो रहा है तमिलनाडु में, ऑप्शन ए इसका करेक्ट उत्तर है। तो union ministry of road and highway जो है, ट्रांसपोर्ट हाईवे, इन्होंने अवार्ड दिया है आर आई एल को कॉन्ट्रैक्ट टू सेटअप इंडिया का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो कि चेन्नई के आसपास बनेगा, और ये इसकी प्रोजेक्ट की कॉस्ट है। और PM Gati Shakti national master plan के अंतर्गत ये इंप्लीमेंट होने जा रहा है, जो कि अक्टूबर 2021 में हुआ था launch Gati Shakti national master plan. Delhi Samriddhi scheme is related to which of the following, तो दिल्ली समृद्धि योजना किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है म्यूनिसिपल रेवेन्यू से। Innovation for you coffee table book is release by, तो ये रिलीज की गई है ऑप्शन सी, नीति आयोग और अटल इनोवेशन मिशन के द्वारा। तो ये फोर्थ एडिशन है, तो इसमें 75 सक्सेसफुल सक्सेसफुल वुमेन जो है एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योर्स, इनको फीचर किया गया है इस बुक में, जो कि सपोर्ट की गई है अटल इंक्यूबेशन सेंटर के द्वारा। और ये रिलीज हुई है आज़ादी के अमृत महोत्सव के पार्ट के रूप में, और क्योंकि हमारा जो इंडिया है 75 ईयर जो इंडिपेंडेंस के वो सेलिब्रेट करने जा रहा है, इसके अंतर्गत वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को सक्सेसफुली इसमें शो किया गया है और इसका नाम है बुक का innovation for you coffee table book. तो अब आ गए हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे, ये आपको बताना है इसका आंसर कमेंट बॉक्स में, जो गोल्डन रिवॉल्यूशन है इनमें से किससे संबंधित है? Option A fruit production, option B honey production, option C wheat या फिर ऑप्शन डी नन। तो इसी के साथ हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.